नमस्कार, स्वागत है आपका Akhbar Jagat में, जहां एक तरफ लड़कियां हर क्षेत्र में उन्नति कर रही है, लेकिन वहीं उनकी इन उन्नति के पीछे उन्हें किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है, आज हम आपको बताएंगे। एमओजी लाइन स्थित वैष्णव पॉलिटेक्निक कॉलेज में कुछ छात्राओं का कहना है कि उन्हें लेक्चरर के द्वारा प्रताड़ित किया जा रहा है। देखिए पूरा मामला।
छात्राओं का कहना है कि लेक्चरर छात्राओं को अपने साथ फिल्म और होटल चलने के लिए दबाव डालता है और बता दें कि उसके इस भद्दे व्यवहार से परेशान होकर छात्राएं कॉलेज छोड़ने का प्रयत्न कर रही हैं। एक छात्रा द्वारा दूसरे शहर में ट्रांसफर लेने के बावजूद लेक्चरर की हरकतें नहीं रुकी तो पूर्व और मौजूदा विद्यार्थियों ने कॉलेज के अधिकारियों से लेक्चरर की अश्लील हरकतों की शिकायत की। प्रबंधन ने कार्रवाई तो दूर, मामले में जांच तक नहीं की। छात्रों के मुताबिक पिछले दिनों सिविल ब्रांच की एक छात्रा ने लेक्चरर की प्रताड़ना से परेशान होकर कॉलेज छोड़ दिया। कई और छात्राएं लेक्चरर की हरकतों से परेशान हैं। वह कक्षा और लैब में छात्राओं पर बुरी नजर डालता है, गंदे तरीके से छूने की कोशिश करता है और कई छात्राओं पर उसने अपने साथ बाहर चलने का दबाव भी बनाया। कॉलेज में 60 प्रतिशत अंक पढ़ाने वाले लेक्चरर के हाथ में रहते हैं, लिहाजा फेल होने के डर और शर्म के कारण ज्यादातर छात्राएं शिकायत ही नहीं कर पाती हैं। सीनियर छात्रों की मदद से प्राचार्य डॉक्टर राजेश सोनाड़ी तक शिकायत पहुंचाई गई। शिकायत हुए भी महीने भर से ज्यादा हो चुका है, लेकिन अभी तक कार्यवाही नहीं हुई, जिसके कारण छात्राएं डरी हुई है। छात्रों का आरोप है कि कॉलेज यूनियन से जुड़ा होने के कारण लेक्चरर को बचाया जा रहा है। वैष्णव पॉलिटेक्निक सरकार द्वारा 100 प्रतिशत अनुदान वाला कॉलेज है। कलेक्टर इसके शासी निकाय के अध्यक्ष होते हैं। यहाँ एडमिशन लेने वाले ज्यादातर बाहर के विद्यार्थी होते हैं। अभी करीब डेढ़ हजार विद्यार्थी हैं, जिनमें करीब 200 लड़कियां हैं। यहाँ के वर्तमान और पूर्व विद्यार्थियों का आरोप है कि लेक्चरर की हरकतों की जानकारी देने और छात्राओं की आपबीती सुनने के बाद भी कॉलेज प्रबंधन ने कोई कार्यवाही नहीं की। जानकारी लेने पहुंचे तो विद्यार्थियों से कह दिया गया कि लिखित शिकायत और बयानों के बिना कार्यवाही नहीं की जाती है। रिपोर्ट Akhbar Jagat.